रिम्स के ट्रॉमस सेंटर के डॉक्टरों के टीम ने दो मरीजों को नई जिन्दकी दी है वहीं डॉक्टर प्रदीप ने बताया कि दो मरीज माइस्थेनिया अग्रेसिव नामक बीमारी से ग्रस थे जिसके कारण दोनों की स्थिती काफी नाजुक हो गई थी निजे अस्पतालों ने जबाब दे दिया था लेकिन रिम्स ट्रॉमस सेंटर के डॉक्टरों के टीम ने सफल ओपरेशन कर दोनों को नई जिन्दकी दी खुद से खाने का निवाला तक नहीं उठा पाने वाले मरीज अब खुद अपना सारा काम कर रही है रिम्स के नए ट्रॉमा सेंटर में दो मरीजों को सेंटर के अनुभवी विशेशक्य डॉक्टरों ने नई जिन्दकी दी इन दोनों मरीजों में एक बहरा गोडा का रहने वाला 20 वर्षिय सोमेन खत्रा है और दूसरी रांची के कांके प्रखंड की रहने वाली 51 वर्षिय पुश्पा खलकों है ट्रॉमा सेंटर के होडी डॉक्टर प्रदीब भटाचारे ने बताया कि दोनों मरीजों को माईस थेनिया ग्रेविस नामक बिमारी थी दोनों मरीज की इस्तिती इतनी नाजुक थी कि निजी अस्पतालों में इलाज के बाद दोनों को जवाब दे दिया था परीजनों को बता दिया गया था कि मरीज अब 48 घंटे से ज़्यादा नहीं बच सकेगा में अभी दो मरीज हमारे पास आये थे जो माईस थेनिया ग्रेविस एक बिमारी होती है जिससे गडिक थे एक उडिसा से आये था पिशेंट और एक यहीं राची में काके से आये थे और दोनों की हालत जब हमारे पास आये थे तो दोनों की हालत इतनी खराब थी कि ऐसा लग रहा था कि वो शायद ज्यादा दिन तक नहीं रहा पाएंगे लेकिन हमारी टीम ने बहुत कड़ी मेहनत की दोनों मरीजों के पीछे में वेंटिलेटर पे रहे करीबन तीन हफते तक दो से तीन हफते दोनों मरीज वेंटिलेटर पे रहे और उसके बाद हम उनको सक्सेस्फुली वेंटिलेटर से बाहर करके और आज हमें इस बात के खुशी है कि दोनों मरीज वेंटिलेटर में भी नहीं है ना तो उनको ऑक्षियन लग रहा है और वो अच्छी तरह से बैठ के खा पी रहे हैं पिछले कई दिनों से वेंटिलेटर के सहारे सांस ले रहें मरीज अब स्वस्थ हैं रिम्स के ट्रॉमा सेंटर के नए डॉक्टर सैफ, डॉक्टर अनीशा थोमस और डॉक्टर सुरेंद्र के नत्रितु में उनके डॉक्टरों की टीम ने ये कारनामा कर दिखाया है रिम्स के ट्रॉमा सेंटर के अनुभवी विशिशग्य चिकित्सकों के द्वारा मरीजों को अत्याधोनिक विश्व अस्तरिय उपचार मिल रहा है मरीजों ने क्या कुछ कहा आप खुद सुने मुख्य मंतरी रगवर्दास के सपनी को साकार कर रहा है रिम्स का ट्रॉमा सेंटर अत्याधोनिक मेडिकल उपकर्णों से लैस्ट ट्रॉमा सेंटर के अनुभवी डॉक्टर मरीजों को विश्वस्तरिय इलाज दे रहे हैं बस जरूरत है कि ट्रॉमा सेंटर में मैन पावर की संख्या बढ़ाई जाए ताकि मरीजों को सुविधाएं मिलती रही रांची से न्यूज लेवन भारत के लिए सक्तिवरत किरन की रिपोर्ट